तो इस वीडियो के दौरान भाई मैं आपको साथ ऐसे शोज़ बताने वाला हूँ Korean drama वाले, ये आपको ज़रूर देखने चाहिए, ज़बरदस्त शोज़ हैं, आपको सारे Netflix में मिल जाएंगे और सारे अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश में। तो दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को like दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। अब मैंने लिस्ट भाई इस बात को ध्यान में रखा है कि ज़्यादा पॉपुलर शोज़ इंक्लूड ना करो इसके अंदर, क्योंकि हो सकता है वो अपने पहले से देख रखे हूँ, तो जो कम पॉपुलर हैं, जो कम लोगों ने देखे होंगे लेकिन Korean drama ढूंढ रहे हैं, इनके लिए लिस्ट काफ़ी यूजफुल रहेगी। तो अब बना ज़्यादा टाइम लिया चले लिस्ट को स्टार्ट करते हैं। पहला शो का नाम है हेलबाउंड। ये 2021 के अंदर पहली बार आया था। बात करें शो की कहानी की तो इसके अंदर भाई कॉन्सेप्ट बड़ा अच्छा दिखाया है। इसके अंदर लोगों को पहले से पता चल जाता है इनकी मौत कब होने वाली है। किसी को पाँच दिन पहले पता चलता है, किसी को दस दिन पहले, तो किसी को कुछ सालों पहले। अब भाई जिस दिन इनकी मौत होने वाली है बहुत ही बड़े बड़े क्रीचर्स से इतने ही जादुई मैजिकल क्रीचर्स से होते हैं जिनको शो के अंदर अंजस बोला जाता है, जो कि इनके पास इनको ब्रूटली मारते हैं फिजिकली और इनकी आत्मा को तरन के तरनत ले जाते हैं। अब इस शो के दौरान बहुत सारे लोगों को अपनी मौत की तारीख पता चलती है और इससे वो बचने की कोशिश करते हैं। वो कैसे कैसे बच पाता है, कौन कौन बच पाता है, इस शो को देख के जानू। मेरे को इस शो का एंड भी भाई बहुत खूबसूरत लगा था। इस शो को मैं ज़रूर रेकमेंड करूंगा। बढ़ते हैं अगले शो की तरफ। इस शो का नाम है डीपी और इसका पहला सीजन 2021 के अंदर आया था। तो भाई ये स्टार्ट करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि भाई साउथ कोरिया में एक लॉ है, इसके अंदर भाई मिलिट्री के अंदर अपनी सर्विस देनी होती है अठारह से इक्कीस महीने तक के लिए, लेकिन वो ट्रेनिंग और सर्विस हर किसी के बस की नहीं होती। तो इनमें से काफ़ी लोग छोड़ छोड़ के भाग जाते हैं जिनको बोल दिया जाता है डेजर्टेड। तो इस वक्त के दौरान भाई एक मिलिट्री यूनिट होती है जो कि इन्हीं लोगों को पकड़ने का काम करती है। तो भाई शो के दौरान वो साउथ कोरिया के लॉ के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलता है। साथ ही रियलिटी होती है, काफ़ी पेनफुल रियलिटी होती है जो कि शो के अंदर एक्सपीरियंस करने को भी मिलती है इनके लॉ और लोगों के बारे में। तो ये वाला शो भाई एक बात ज़रूर देखना, इसके अंदर अच्छा एक्शन भी एक्सपीरियंस करने का मतलब खूबसूरत drama भी एक्सपीरियंस करने को मिलेगा। मेरे को लगता है ये वाला शो आपको ज़रूर देखना रेकमेंड करना चाहिए। तो दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं अगले शो की तरफ। इस शो का नाम है S O K to not be okay और इसका पहला सीजन 2020 के अंदर आया था। ये वाला शो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, एक रूम कम शो है। बेसिकली शो की कहानी एक लड़के के बारे में है जो कि दूसरे लोगों की बहुत ज़्यादा परवाह करता है और बाकायदा प्रोफेशनली भी एक केयर टेकर है और इसकी ज़िंदगी में एक ऐसी लड़की होती है जो हर तरह अपने बारे में सोचती है, काफ़ी सोशल लेकिन प्रोफेशनली बच्चों के लिए भूतों वाली कहानी लिखने का काम करती है। अब दोनों का भाई कोई आशिकी से लेना देना नहीं होता, दोनों अपनी ज़िंदगी के अंदर मगन होते हैं, लेकिन फिर किस्मत इन दोनों को मिलाती है और इन दोनों की कहानी आगे बढ़ाती है। अब इन दोनों की कहानी कैसे आगे बढ़ती है भाई ये तो शो देख के जा रहा हूँ, काफ़ी खूबसूरत शो है भाई। और साथ ही इस शो के अंदर जो कॉमेडी ऐड की है दोस्तों बहुत ही ऑल पॉइंट लगती है। मैंने भाई कुछ दिन पहले ये शो देखा था, भाई मेरे को बहुत ही फील गुड वाला लगा था, जिसकी वजह से मैं आपको ज़रूर रेकमेंड करूँगा। और जैसा मैं बता चुका हूँ कि सारे शो जो मैंने बताया ही और बताने वाला हूँ सब हिंदी और इंग्लिश में अवेलेबल हैं, सब Netflix पर मिल जाएंगे। बढ़ते हैं अगले शो की तरफ। भाई शो के अंदर ज़बरदस्त एक्शन देखने को मिलेगा। इसका नाम है my name और ये पहली बार दो इक्कीस के अंदर आया था। बात करें कहानी की, इसकी कहानी घूमती है कि लड़की के अराउंड इसके फादर का मर्डर इसके सामने कर दिया जाता है। अब इस लड़की को चाहिए होता है बदला इस बंदे से जिसने इसके बाप को मारा। अब इसको थोड़ी तहकीकात करने के बाद पता चलता है कि वो बंदा पुलिस वाला था। अब वो इस बंदे से बदला लेने के लिए पुलिस ज्वाइन कर लेती है। बाद में इसके साथ किया किया होता है भाई शो को देखकर जान लो सही में भाई बहुत ही ज़बरदस्त एक्शन चीज़ है इसके। और जैसे Korean Dramas के अंदर ज़बरदस्त drama भी होता है इसलिए इनको Korean drama बोलते हैं। तो इसके अंदर भी गजब का drama और प्लस एक्शन दोनों टॉप के हैं, एक बार ज़रूर ट्राई करना इस शो को। बढ़ते हैं अपने अगले शो की तरफ। इस शो में गजब का थ्रिल एक्सपीरियंस करने को मिलेगा थोड़े बहुत हॉरर के साथ। भाई शो का नाम है स्वीट होम। दो हज़ार बीस के अंदर पहली बार आया था। इस शो के अंदर इंसान लोग किसी वजह से अजीब से मॉन्स्टर्स के अंदर ट्रांसफॉर्म हो रहे होते हैं। तो इस शो के दौरान हमको एक ऐसी बिल्डिंग दिखाई जाती है जिसके अंदर कुछ रहने वाले लोग होते हैं। इनको पता चलता है बिल्डिंग के बाहर कैसा माहौल चल रहा है, आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन मॉन्स्टर्स में बदल गई है। तो वो लोग इस बिल्डिंग के अंदर सर्वाइव करने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन दिक्कत ये हो जाती है कि इस बिल्डिंग के अंदर भी कुछ मॉन्स्टर्स घूम रहे होते हैं। तो इनमें से कौन लोग सर्वाइव कर पाता है कौन नहीं कर पाता, ये सब भाई शो देख के जानू। भाई इसके अंदर बहुत ही डरावने वाले मॉन्स्टर्स देखने को मिलते हैं। तो अगर आप मार घाट खून खराबे वाले शो पसंद है तो ये वाला शो मिस मत करना, एक दफ़ा लाजमी देखना। तो वीडियो को बढ़ाते हैं अगले शो की तरफ। ये शो किया भाई ज़बरदस्त है, सही में बहुत ही खूबसूरत कॉन्सेप्ट टच फील करवाती है भाई ये सीरीज़। इसका नाम है मूव टू हेवन। भाई ये दो हज़ार इक्कीस के अंदर आया था। इसके अंदर मूव टू हेवन एक छोटा सा बिजनेस का नाम दिखाया होता है जो कि काफ़ी यूनिक सर्विस प्रोवाइड करता है। अब सोच के देखो भाई, जो लोग मर जाते हैं इनको सामान पीछे रह जाता है। तो शो के अंदर जो बिजनेस है मूव टू हेवन दोस्तों ये सामान जमा करते हैं, इसको जो भी बेसिक यूज़ हो सकता है वो करते हैं। लेकिन भाई शो की खूबसूरत बात इसका बिजनेस नहीं है, जो कहानी दिखाई जाती है भाई जो मरने वाले इंसान के सामान को देखकर जो कहानी बनाते हैं ये लोग, जो कि इंसान का सामान देखते हुए लोग को जो इमोशन एक्सपीरियंस करवाते हैं, जो ये मैसेज डिलीवर करना चाहते हैं, जो कि हर एक मौत की भी अपनी एक कहानी होती है, वो भाई बहुत ही खूबसूरत लगता है, बहुत है डीप मैसेज लगता है शो का। वैसे इस शो में गिरो नाम के कैरेक्टर को फॉलो करता है जो कि अपने फादर के साथ इस बिजनेस में काम करता था, लेकिन इसके फादर की डेथ हो जाती है तो इसके अंकल के ऊपर इसकी जिम्मेदारी चली जाती है और फिर वो अंकल और गिरो दोनों बंदे इस बिजनेस को आगे लेके जाते हैं। अभी ये लोग कैसे बिजनेस को आगे लेके जाते हैं शो को देखकर जानू काफ़ी खूबसूरत है भाई। मैं पहले बता देता हूँ ये शो हर किसी के लिए नहीं है, थोड़ा स्लो है और पूरी तरह drama के ऊपर फोकस है, तो आप शो देखकर जानू। तो अब आगे बढ़ते हैं अपने अगले शो की तरफ। इस शो के अंदर जो मेन लीड का कैरेक्टर है गजब का कैरेक्टर प्ले किया है इस बंदे ने। शो का नाम है विंचेंजो और ये दो हज़ार इक्कीस के अंदर आया था। अब भाई किया गजब का शो है ये देख लो। एक लॉयर की कहानी दिखाई जाती है जो कि इटली में काम करता था और भाई आम लोगों के लिए नहीं माफिया का लॉयर होता है। अब इटली में जिसके लिए वो काम करता था इसकी हो जाती है मौत, तो ये बंदा आ जाता है साउथ कोरिया और भाई यहाँ से जो इसकी जर्नी स्टार्ट होती है भाई सही में दिल छू लेगा ये कैरेक्टर का। साथ ही शो के अंदर बहुत सारे अलग अलग कैरेक्टर भी हैं जो कि भाई शो के अंदर ज़बरदस्त कॉमेडी ऐड कर देते हैं। और भाई शो का जो मेन लीड है वो तो माफिया से बिलोंग करता है, तो तो इसके अंदर एक्शन ज़बरदस्त देखने को मिलेगा और drama शो है तो drama भी एक्सपीरियंस करने को मिलेगा। तो शो के अंदर जो कैरेक्टर बहुत ही खूबसूरत है, पर्सनली मेरे को तो इस बंदे का कैरेक्टर बहुत पसंद आया। आपको जो है काफ़ी कूल दिखाया है, लेकिन मारने पे आता है तो भाई मार देता है अचानक से। साथ ही जब अजीब लोगों से मिलता है तो इसकी शक्ल पर जो एक्सप्रेशन आ जाता है भाई वो बहुत फनी लगते हैं। तो ये शो डेफिनेटली रेकमेंड करूँगा आपको। और ये सारे शो Netflix पर हिंदी और इंग्लिश में अवेलेबल हैं। और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।